So guys welcome to Daily Football Madness और ड्रॉ हो गया match Athletic Club versus Barcelona का। बहुत ही फीका सा मैच था। ऑब्वियसली uh, उसके अंदर बहुत सी बुरी न्यूज़ भी है, उसके ऊपर भी हम डिस्कशन करेंगे, मैच के ऊपर डिस्कशन करेंगे, मैनचेस्टर डर्बी के ऊपर डिस्कशन करेंगे और बारसा मतलब कैसे मूव फॉरवर्ड कर सकती है इस सारी सिचुएशन से, इस सारी चीज़ों के ऊपर जो हम डिस्कशन करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो है बारसा वर्सेस एथलेटिक मैच। देखिए यार, लाइनअप से तो मुझे कुत्ता को मसला नहीं है, वही सेम सेटअप था। uh, मतलब एज पर चावी जाओ फिलिक्स अब इंजरी से वापस आ रहे हैं तो वो बहुत ज़्यादा उनको यूज़ नहीं करना चाह रहे थे, तो पेड्री और अप फ्रंट जो है वो गुंडोगॉन थे इंटीरियर पोजीशन पे। एक एक क्वेश्चन मार्क ये था कि राइट साइड पे कौन खेलेगा, वो रफीनिया को उन्होंने खिलाया। रफीनिया फिर वही बात है, खैर प्लेयर बाय प्लेयर जो है हम बात करते हैं, लेकिन सबसे जो मेन चीज़ है भाई वो ये है कि हमारे जो दो मेन प्लेयर हैं वो इंजर्ड हो चुके हैं। गावी इज ऑलरेडी आउट और पेड्री इज आउट और फ्रेंकी, देखें पेड्री की जगह पे वो जो इंटीरियर पोजीशंस के ऊपर हमारे पास काफ़ी ऑप्शंस हैं, ठीक है, लेकिन फ्रेंकी की जगह पे हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है और हम हर वक्त लगे रहते हैं कि हम फ्रेंकी, मैं हमेशा यही बात करता हूं कि फ्रेंकी को आप सेल कर देंगे तो हमें फ्रेंकी के साथ ऑलरेडी एक प्लेयर चाहिए और फ्रेंकी की हमारे पास रिप्लेसमेंट नहीं है लाइक टू लाइक, तो आप फ्रेंकी को सेल कर देंगे तो फिर आप मार्केट में आपको मतलब ओवर पे करना पड़ेगा, सबसे पहली बात है, और आपको दो प्लेयर चाहिए, ठीक है। तो फ्रेंकी गॉट इंजर्ड और एज पर न्यूज फ्रेंकी ने अपना एंकल स्प्रेन कर दिया और ही इज मतलब काफी ज्यादा डाउट है वो नेपोली गेम के लिए। और Pedri is Pedri is out भाई, I feel sad, he was crying, तो I really feel bad for him because वो रिलैप्स हुआ है लग रहा है उनकी इंजरी का, और I really hope the trajectory जो है जैसे आंसू फाटी की थी वैसे ना रहे यहाँ पे पेड्री की। Pedri was an exceptional player 2021, फिर ओवर यूज किया वहां पे स्पेन स्पेनिश नेशनल टीम ने और बार्सिलोना नेशनल टीम ने, और 70 से 80 गेम उसको के करीब उसको खिला दिया। उसके बाद तो आपने मतलब आपने उसको खुद ही ज़ाया किया। हम ऐसे ही करते हैं, एक तो हमारी फाइनेंशियल सिचुएशन ठीक नहीं है, ऊपर से हम यंग प्लेयर्स के ऊपर रिलाई कर रहे हैं, और फिर जब वो थोड़ा सा अच्छा करते हैं तो फिर हम उनको ऐसा खिलाते हैं। आप जाके सिटी में देखें, फोडन फोडन की आप डेवलपमेंट देख लेना सिटी के अंदर, तो आपको आंसर मिल जाएगा कि this is how our player should be developed, मतलब मतलब इस तरह प्लेयर की जो है वो डेवलपमेंट होनी चाहिए जिस तरह फिल फोडन की हुई, या फिर और भी बहुत से प्लेयर, आप साका को देख लें, ठीक है, ऑप्शंस होनी चाहिए आपके पास। अब हम इतने ज्यादा डेस्परेट हो चुके हुए हैं बिकॉज अब हमने कुबार्सी को भी हमने खिलाना है बिकॉज वो अच्छा कर रहा है, अच्छी बात है, रेस्ट बहुत कम मिल रहा है उसको। फिर गावी के साथ भी हमने ऑलमोस्ट यही किया था, खिलाई गए खिलाई गए। टू बी वेरी ऑनेस्ट हमारे बेंच पे ज्यादा ऑप्शन नहीं है, ठीक है। लोग अक्सर कंपेयर करते हैं कि मैड्रिड के पास, मैड्रिड को बहुत ज्यादा इंजरीज है। यार देखिए मैड्रिड ना, मैड्रिड के पास मिडफील्ड स्टैग्ड है, और जब आपके पास मिडफील्ड, डिफेंसिव मिडफील्ड भी स्टैग्ड होती है ना, तब आप अगर आपको इंजरी होती भी है तो आप पीछे ले जाते हैं प्लेयर्स को, राइट।
तो उनके पास ऑप्शंस हैं और उनके पास जो बेंच से भी ऑप्शंस आती हैं, आप मुझे बता दें कितने के प्लेयर्स हैं इतनी इंजरीज के बाद भी आर्दा गुलर को चांस ही नहीं मिल रहा। आप मुझे बता दें कि इतनी इंजरीज के बाद भी कितने के प्लेयर उन्होंने ट्राई कर ली हैं गेम्स के अंदर, La Liga गेम्स के अंदर, जो कि उनकी अकेडमी के हों या फिर यंग प्लेयर्स हों बीस बीस उन्नीस उन्नीस साल के, ठीक है, वो उस डेस्परेट मोड पे गए ही नहीं है। हम उस डेस्परेट मोड पे चले गए हैं भाई, हम लमीन यमाल पे रिलाई कर रहे हैं फॉर डायरेक्टनेस एंड फॉर मतलब जो वो हमें डिफरेंस मेक करके देगा इस सीजन। हम लमीन यमाल पे रिलाई कर रहे हैं, हम कुबारसी के ऊपर रिलाई कर रहे हैं, पिछले सीजन हम बाल्डे के ऊपर रिलाई कर रहे थे, हम इन यंग प्लेयर्स के ऊपर रिलाई कर रहे हैं, और जिसकी वजह से अब आप देखें ना, चावी की गलती है वो मैं उसके ऊपर हम मैं बात करूंगा, लेकिन अक्सर लोग कह रहे थे कि लमीन यमाल को रेस्ट देना चाहिए, लमीन यमाल को रेस्ट देना चाहिए। चावी ने लमीन यमाल को रेस्ट दिया, रफीनिया ने एक गेम में अच्छा किया और उसके बाद वो हग, हग्गू काम जो है वो हमेशा शुरू की तरह, मतलब हमेशा की तरह शुरू कर दिया उन्होंने। अब इतना बुरा गेम खेला रफीनिया ने कि Xavi is forced to play Lamine Yamal in the next match और इन द अपकमिंग मैचेस। मतलब मैं कैसे ब्लेम करूं चावी को कि अगर वो अब लमीन यमाल को 16 साल के लड़के को या 17 साल के लड़के को खिलाना चाहता है। इसी तरह कुबारसी भी है, तो बा-, बाकी प्लेयर्स या तो इंजर्ड हो जाते हैं या फिर अवेलेबल नहीं होते या फिर उनकी फॉर्म गई होती है। तो यार आ, हमारी मेडिकल टीम को के लिए भी एक क्वेश्चन मार्क है ये कि कैसे बार बार ये रिलैप्सेस हो जाते हैं। और भाई बहुत ज़्यादा क्वेश्चन मार्क है यार, मतलब Frenkie I just don't know. और मैंने क्या बोला था आपसे, अभी आप फ्रैंकी को हाफ के लिए बिठा दो, मतलब एवरीथिंग वाज फाइन, कंट्रोल था गेम के अंदर। जैसी फ्रैंकी गए, फ्रैंकी के जाने से इट वाज केओस। कैसे हो सकता है भाई एक प्लेयर के इंजर्ड होने से? मैंने आपको ये बात बोली थी कि फ्रैंकी को आप बिठा दें, आपको क्रिस्टनसन रोमियो से भी बुरा लगने लग जाएगा, और ऐसा ही हुआ। क्रिस-, फ्रैंकी बैठे तो अब क्रिस्टनसन अगर डीएम है, जो सब लोग कहते हैं वो डिफेंसिव और ये कर रहा है, वो ऐसे बॉल मूव कर रहा है, वैसे बॉल मूव कर रहा है, तो उसकी जगह पेड्री क्यों खेल रहे थे फ्रैंकी की जगह? फ्रैंकी की पोजीशन के ऊपर क्रिस्टनसन को आना चाहिए था और क्रिस्टनसन की पोजीशन के ऊपर पेड्री को जाना चाहिए था। उसके बाद जब पेड्री भी इंजर्ड हुए तब भी क्रिस्टनसन उस पोजीशन पे नहीं गए, वो जो डीप प्लेइंग, जो डीप डिफेंसिव मिडफील्डर का रोल था, तो उसमें भी गुंडोगोन गए दोबारा जाके, ठीक है। तो आप इधर से अंदाजा लगा लें और अब आप जो है ना समझ लें इस बात को कि Christensen is, is a good world class, one of the best ball playing centre backs, but he is not going to be a solution for DM. Xavi का ट्रस्ट ही नहीं है, वो खिला रहा है बिकॉज उसके पास कोई और ऑप्शन नहीं है, इसलिए खिला रहा है, वो इसलिए नहीं खिला रहा because he is doing wonders, right. लेकिन अब आप कुछ कर नहीं सकते। मैं हमेशा क्रिस्टनसन की नेक्स्ट सीजन की बात करता हूं कि आप क्रिस्टनसन के साथ नेक्स्ट सीजन नहीं जा सकते, तो ये मेरा एक पॉइंट है। अब फ्रैंकी के बाद आपका तबाह हो गया और अब लोग कहेंगे भाई बाकी टीम्स को भी इंजरी होती है। ऑब्वियसली द टारगेट इज कि अगर आपके प्लेयर को इंजरी हो तो बाकी प्लेयर स्टेप अप करें, लेकिन ये फैक्चुअल बात है, आपने रियलाइजेशन ये करनी है कि हमारी टीम में ऐसा नहीं है अभी, हम बहुत ज्यादा रिलायंट हैं ऑन फ्रैंकी डियोंग बिकॉज उस क्वालिटी का प्लेयर उस पोजीशन पे है ही नहीं। अब लोग बात करते हैं बहुत से प्लेयर रियल मैड्रिड के इंजर्ड हो रहे हैं, भाई उनकी डीएम पोजीशन के ऊपर जाके देखो कितनी ज्यादा ऑप्शन है, ठीक है। फेडी खेल सकते हैं, क्रूज खेल सकते हैं, मॉड्रिच खेल सकते हैं, चुआमेनी खेल सकते हैं, कमाविंगा खेल सकते हैं। हमारी रो दो के हमारे पास, मैं रोमेयो को काउंट ही नहीं करता because वो एक एक स्टॉप गैप साइनिंग थी। उसके बाद कौन है? फ्रैंकी डियोंग के अलावा कौन है जो उस पोजीशन पे खेल सकता है? चलिए आप गुंडोगोन का नाम ले लें थोड़ा बहुत, जो क्योंकि वो पास्ट के अंदर खेले हुए, लेकिन हमने गुंडोगोन को उस पोजीशन पे खिलाने के लिए साइन नहीं किया था, ठीक है। हमें था कि हम एक डीएम लेके आएंगे जो कि ओरियल रोमेयो थे। तो आपके पास डीएम पोजीशन के ऊपर नहीं है ऑप्शंस, आपके पास प्रॉपर विंगर्स नहीं है लेफ्ट साइड के ऊपर। तो भाई फ्रैंकी डियोंग को जो बेचने के चक्करों में होते हैं ना, उनकी आंखें जो है वो अब खुल जानी चाहिए कि भाई फ्रैंकी गया तो है क्या। पहले भी वो दो महीने इंजर्ड हुआ था, हम गंदी से तरीन फुटबॉल खेल रहे थे, और अभी आप देख लें एक मैच के अंदर सब की सब जितने भी जो थे वो एक्सपोज हो गए हैं, जितने भी एक्सपर्ट्स थे जो कि कहते थे फ्रैंकी बॉल जल्दी रिलीज नहीं करता, फ्रैंकी ये नहीं करता, फ्रैंकी वो नहीं करता, ये लो करा लो बाकियों से वो वाले काम। भाई फ्रैंकी डिफेंसिव इंटरसेप्शन उसकी जाके देख लें, रिकॉर्ड देख लें हर मैच के अंदर, उसकी ball driving, ball ability, ball के ऊपर एबिलिटी चेक चेक कर लें आप। क्रिएट सिर्फ डिफेंसिवली नहीं आप गए, आप क्रिएटिविटी भी, भी गए। प्री असिस्ट में बहुत हद तक फ्रेंकी डियोंग का हमेशा रोल होता है, ठीक है। तो ये एक आई ओपनर है बारसा फैंस के लिए कि अपनी फाइनेंशियल सिचुएशन को रियलाइज करें और उसके मुताबिक ना डिमांड्स किया करें। और पेड्री को जैसे हम हम हम, हम बहुत यार ना शुक्र हैं, जैसे एक यंग प्लेयर बाल्डे वो नेक्स्ट जो है वो कार्लोस रोबोटो और पता नहीं क्या कुछ, और अब उसको बेच दो। पेड्री इंजर्ड हुआ भाई अब बेच दो। I know कि इंजरी बहुत बड़ा कंसर्न है, लेकिन भाई अभी वो इंजर्ड हुआ है, आप मतलब अभी तो उसका मतलब जख्म भी जो है वो सूखा नहीं होगा, उसको बेचने के चक्करों में है लोग, ठीक है। ये हमारी लॉयल्टी है। कितनी इंजरीज हुई हैं रियल मैड्रिड फैंस को, कितने लोगों ने कहा कि कितने अपने प्लेयर्स को बेच दो। थोड़ा सा सब्र रखा करें, ठंड रखा करें। चावी भाई सब्स्टिट्यूशन बहुत लेट करता है भाई, मेरी समझ से बाहर है, बॉल रेड करता है। रफीनिया को लेफ्ट पे क्यों खिलाता है मेरी समझ से बाहर है। जाओ फिलिक्स वैसे ही मेरी समझ से बाहर है, वो पता नहीं क्या करता रहता है। वन ऑन वन एक आध मैच अच्छा खेलेगा, चार मैच में हगेगा भाई, बिल्कुल भी ना उसको परमानेंट करो, सिर्फ कंसेलो को परमानेंट करो। और सीधी सी बात है, जाओ फिलिक्स की बस की बात नहीं है बारसा के अंदर खेलना, ठीक है। तो मुझे नहीं समझ लगती जाओ फिलिक्स की। और बाकी आपने सेंटर बैक्स नहीं आपको गेम के अंदर रखा, बाकी तो किसी ने भी कोई खास खेला नहीं। लेवांडोव्स्की अब दिखे नहीं गेम में, रफीनिया का मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, क्रिस्टनसन फ्रेंकी के बगैर एक्सपोज थे, वो कुछ भी नहीं हो रहा था उनसे। इवन रोमेयो के आने से थोड़ा बहुत रिदम वापस आ रहा था, रोमेयो जब गुंडोगोन खेल रहे थे, वरना तो समझ लें खत्म थी कहानी। तो गाइज ये ये सीधी सी बात थी, ला लीगा हाथ से निकल चुकी है, आठ पॉइंट्स जो है, और मुझे समझ नहीं लगी इंटेंट की बारसा की। मैं कह रहा था लाइव के दौरान कि भाई इस मैच को जीतना है आपने, हार जो ड्रॉ और हारना एक ही है, इस मैच को जीतना है, लेकिन चावी ने वो सब्स्टिट्यूशन ही नहीं की। I think we were satisfied with the draw and this is not the right mentality भाई। I just don't know भाई, Xavi has to learn these things. और सब्स्टिट्यूशन बहुत लेट करते हैं, विटोर रोक को उन्होंने यूज ही नहीं किया, रफीनिया को वो खिलाते रहे लमीन यमाल के साथ, लेफ्ट के ऊपर उसको छुटा हुआ था, राइट पे उससे खेला नहीं जाता, लेफ्ट के ऊपर हम उसको चावी उसको खिला देते हैं।
I have no idea. लोग फरमीन को गालियां दे रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। भाई आप अपनी सिचुएशन को समझो। गालियां कौन सा प्लेयर है जिस, कोई एक प्लेयर बता दो जिसको आपने गालियां ना दी हो इस सीजन। आप अपनी सिचुएशन समझो और उसके मुताबिक जो है अपनी डिमांड्स रखो और अपनी एक्सपेक्टेशंस रखो। भाई La Liga is gone. अब न, न, मुझे नेपोली के अगेंस्ट भी कोई चांस नहीं लग रहा, because देखिए पेड्री के बगैर आप सर्वाइव कर सकते हैं, फ्रैंकी के बगैर आप कैसे सर्वाइव करेंगे, I don't know, but let's hope for the best. भाई मैनचेस्टर डर्बी हुई, Manchester United were nowhere near Manchester City. भाई काउंटर, भाई मैं सिर्फ सिंपल सी बात कहूंगा, चांसेस थे फर्स्ट हाफ में काउंटर के ऊपर एंड that's about it. मतलब एक गोल किया वर्ल्ड क्लास गोल रैशफोर्ड ने और उसके बाद हगते रहे, वो हगते रहे, हग हग के, मतलब मतलब वो गोल और उसके अलावा बहुत ही बुरा गेम रैशफोर्ड का, हर प्लेयर का, मतलब डिफेंसिवली आपका अच्छा गेम था। भाई मैं सर एलेक्स फर्गसन जब से गए हैं ना, तकरीबन तकरीबन सात आठ साल से, स्पेशली ओले के अंडर से लेकर पांच छह साल से देख रहा हूं। भाई कब आएगा वो दिन, कब आएगा वो दिन जब ये आप काउंटर अटैकिंग फुटबॉल छोड़ेंगे। ऐसे प्लेयर्स हैं मैनचेस्टर यूनाइटेड के अंदर जो कि काउंटर अटैकिंग फुटबॉल के अलावा खेल, एरिक टेन हाग कितनी प्यारी फुटबॉल खिलाते थे आईएक्स में, he is forced to play counter attacking football because उसके पास कोई और चॉइस ही नहीं है। ये प्लेयर्स खेल ही नहीं सकते भाई। मतलब आप इमेजिन करें कि छह सात साल से मैं ऑब्जर्व कर रहा हूं, हर मैनचेस्टर डर्बी में वो एक आध गेम तो आप जीत सकते हैं काउंटर अटैकिंग फुटबॉल, कंसिस्टेंटली कभी भी नहीं आप फुटबॉल जीत सकते जब तक आपके पास क्वालिटी नहीं होगी। और ये प्लेयर्स काउंटर अटैकिंग फुटबॉल के अलावा कुछ और खेल ही नहीं सकते, ठीक है। और उसके अंदर भी बहुत अच्छे नहीं है ये बाय the way, ठीक है। तो आप एरिक टेन हाग को ब्लेम कर दे, जो मर्जी करते हैं, ये स्क्वाड ही इस काबिल नहीं है कि मैनचेस्टर सिटी से मतलब दस मैच खेलेंगे, आठ नौ हारेंगे हारेंगे, एक जीत जाएंगे काउंटर अटैकिंग फुटबॉल पे। भाई Manchester United is way off और सारी उम्मीदों में पानी फेर दिया। आर्सेनल की, लिवरपूल की, जितने भी फैंस थे इकट्ठे, उन सबकी जो उम्मीदों पे पानी फेर दिया। City was too good. Second half में तो उन्होंने ऐसे ब्लॉक कर दिया, ऐसे बंद नहीं कर देते, डंडा डाल के बंद कर देते, वैसे बंद कर दिया उन्होंने, कुछ भी नहीं करने दिया उनको। फोडन क्या जनरेशन टैलेंट है, हालैंड ने क्या मिस की, absolutely brilliant from Manchester City. भाई मैनचेस्टर यूनाइटेड यार क्या चल रहा है, आप मैनेजर चेंज करते रहे, ये प्लेयर नहीं है इस काबिल कि ये जा सकें, ये ये ब्रेव हो सके फुटबॉल खेलने के लिए। काउंटर अटैकिंग फुटबॉल भाई देख देख के थक गया हूं मैं मैनचेस्टर यूनाइटेड की, ठीक है। आप टैक्टिक्स के ऊपर जो मर्जी बात कर लें, क्या एरिक टेन हाग इस तरह की फुटबॉल खिलाना चाहता है? नहीं, जाके देखें वो आईएक्स के अंदर यंग प्लेयर्स के साथ कैसे करता है, बिकॉज उनके पास एबिलिटी थी वो वाली फुटबॉल खेलने की, चाहे वो यंग थे। इनके पास एबिलिटी नहीं है, इनके पास सिर्फ काउंटर अटैकिंग फुटबॉल की खेलने की एबिलिटी है, बिकॉज इनको काउंटर अटैकिंग फुटबॉल ही खिलाई गई है, चाहे जोसे मोरिन्हो थे, चाहे ओले थे उसके बाद, चाहे अब जो है वो एरिक टेन हाग है, उनके पास है ही नहीं एबिलिटी भाई। ये सिंपल सी बात है इस मैच की। और ये मुझे फ्रस्ट्रेशन होती है देख के कि भाई जब भी सिटी के साथ मैच होता है, लो जी सिट बैक करो, डिफेंड करो और काउंटर अटैक में खेलो, और वहां पे गैरी नेवल और रॉय कीन इसको अप्रिशिएट कर रहे हैं। भाई क्या नया दिख रहा है आपको? कुछ भी नया नहीं दिख रहा। तो guys this was my opinion, अपना ओपिनियन दें इन the comment section, like कर दिया, सब्सक्राइब कर दिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। विस्कल बार्सा।